हरे कृष्णा, radhe radhe. आप सब कैसे हैं? आप सब बिहारी जी की कृपा से सब अच्छे ही होंगे। तो अभी हम दो तीन दिन पहले मीरा जी का चरित्र लेकर आए थे, जिसके अंदर आप आप सब लोगों ने ज़्यादा खैर कहूँगी नहीं, लेकिन फिर भी मतलब ठीक ठाक थोड़ी बहुत चली। पर अभी जो मैं उनके बारे में बताना चाहती हूँ, मैंने सोचा कि वो थोड़ी सी बड़ी हो गई थी, मैं शॉर्ट में ही आप सबको बता दूँ। तो मीरा जी जो हम लोगों के लिए मायने रखती हैं, वो इसलिए रखते हैं क्योंकि उन्होंने Krishna जी की इतनी भक्ति करी, इतनी भक्ति करी कि हम लोग इतना तो शायद कभी कर भी नहीं पाएंगे। सेकेंडली ये है कि लोग कहते हैं मीरा जी पिछले जन्म में क्या थी, और सबसे बड़ी बात पता है क्या है आजकल कि लोग मीरा जी के बारे में जानते तो हैं सिर्फ इतना कि मीरा जी ने विष पिया था या मीरा जी ने मीरा जी को राणा जी ने इतना परेशान किया था, पर उसके पीछे की सारी स्टोरी जो है वो कोई नहीं जानता है। तो आइए थोड़ा बहुत हम लोग जानकारी करते हैं जिससे कि वीडियो ज़्यादा बड़ी ना हो, छोटी की छोटी रह जाए। तो मीरा जी इस कलयुग से पहले उनका पूर्व जो जन्म था उसमें क्या थी? मीरा जी वृंदावन की सखी थी और उनका जो नाम था माधवी था, ठीक है। और माधवी जी का विवाह था, विवाह हुआ था Krishna के सखा के साथ में, ठीक है। तो उसके बाद में जब माधवी का विवाह तय हो गया था सखा के साथ में, तो उनकी जो माधवी की जो माता जी हैं उन्होंने कहा कि बेटी वृंदावन के Krishna से दूर रहना, क्योंकि वह जादूगर है और जिसको वो एक बार देख लेता है वो उसके पीछे पागल हो जाता है। तो उनके दिमाग में ये चीज़ बैठ गई थी कि इनको नहीं देखना है, ठीक है। तो जब उनके सखा के साथ Krishna के सखा के साथ में उनकी शादी हुई, तब माधवी जब विदा हुई तो उसके बाद में आ, जैसे डोली में जब लड़की जाती है वैसे ही वो गई। फिर उसके बाद में जब रास्ते में तुरंत कृष्णा जी उनको मिल गए, अपने सखा को मिले, तो उन्होंने कहा कि आ, जो उनके यहाँ पे सखा अपनी बीवी का जो है वो दिखाओ मुझे चेहरा। तो उसने कहा कि हाँ हाँ kanha देख ले, और वैसे भी यहाँ का तो रीत ही है कि जो भी बहू सबसे पहले आती है, सबसे पहले जो घूंघट है वह तुम ही बहू को देखते हो, इस तरीके से। तो माधवी को अपनी माँ की बात याद आ गई kanha जी का नाम सुन के। तो माधवी ने अपने पल्लू को ऐसे करके पकड़ लिया और kanha उनसे कहने लगा कि हे सखी अपना मुख दिखाओ मुझे, हे सखी मुख दिखाओ। तो उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया माधवी ने। तो उसके बाद में सखा से बोला कन्हैया कि हे सखा तेरी बीवी बहरी और गूंगी है क्या कि जो मेरी बातों का जवाब नहीं दे रही। तो सखा कहते हैं कि नहीं नहीं, अभी तक तो वो मुझसे सही सही बात कर रही थी, पता नहीं क्या हो गया। तो सखा ने कहा अरे भगवान अपना चेहरा kanha को दिखा दो, अभी भी दिखाना है और कल भी दिखाना है। तो उन्होंने सर हिला के मना कर दिया। तो उस टाइम पे kanha ने वचन ले लिया था कि मैं इस जन्म में कभी भी तुमको अपना चेहरा नहीं दिखाऊंगा और ना ही तुम्हारा चेहरा कभी मैं देखूंगा। इतना कह के kanha वहां से चले गए।
जब माधवी अपने ससुराल आई और उसके बाद में जब वहाँ पे रही तो माधवी की सासू माँ ने कहा कि हे सखा, बेटा तुम बहू को ले जाकर और kanha यशोदा मैया के यहाँ पे ले जाओ, जिससे कि kanha, kanha इनका मुंह दे सके, तो हमारे लिए शुभ होता है। तो उसके बाद में जब kanha का नाम आया तो उन्होंने मना कर दिया कि मुझे कहीं नहीं जाना। माधवी जी ने मना कर दिया कि मुझे वहां नहीं जाना। ऐसे करके मना करने के बाद वह अंदर चली गई। कुछ दिन ऐसे ही चलता रहा। जब आप सबको पता ही होगी, जब kanha ने अपनी कन की उंगली पे जब गोवर्धन उठाया था, जब इंद्र ने खूब बरसात करी थी, तब उसके अंदर माधवी जी भी उस गोवर्धन के जब पर्वत उठाया था, पर्वत के नीचे वह भी आई थी। ठीक है, जब सात दिन हो गए पर्वत को उठाए उठाए, तब उसके बाद में kanha ने सबको कहा कि सब सखा और गोपियां जो हैं वो पर्वत मतलब गिरिराज जी के नीचे से आप सब निकल जाइए, मुझे गिरिराज जी को दोबारा से स्थापित करना है। ठीक है, तब उसके नीचे माधवी भी थी, सब लोग निकल गए, माधवी जी रह गई थी। माधवी ने kanha की सिर्फ कन की उंगली देखी थी और कन की उंगली को ही देखकर वह मोहित हो गई कि जिसकी उंगली इतनी सुंदर है वो कितना सुंदर होगा। तो वह धीरे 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 करके उन्होंने kanha के मुख को देखा और मुख को देखते ही बस वो तो kanha को लेकर इतना मोहित हो गई और उनके चरणों में गिर पड़ी। और kanha ने कहा कि सखी बाहर तो जा, बाहर तो जा, मैं जरा पहले गिरिराज जी को नीचे कर दूं, उसके बाद मैं आ, मतलब बात करता हूँ। तो जैसे ही गिरिराज जी को स्थापित किया, फिर उसके बाद kanha ने kanha माधवी जी को मिले तो उन्होंने कहा कि, माधवी ने कहा कि kanha मुझे माफ़ कर दो, मुझे नहीं पता था, मेरी मैया ने कहा था कि जो एक बार kanha को देख लेता है वो उसको भूत लग जाता है, ऐसे करके। तो kanha से उन्होंने बहुत माफ़ी मांगी, लेकिन kanha ने कहा कि मैंने वचन दे दिया है और मैं तुम्हारा त्याग कर चुका हूँ, मैं तुम्हारा फेस नहीं देखूंगा, मैं तुम्हारा चेहरा नहीं देखूंगा। हाँ, अब तुम कलयुग में, जब कलयुग आएगा, कलयुग में तुम्हें दोबारा जन्म लेना पड़ेगा, तुम्हारा मीरा नाम होगा उसके अंदर, और तुम कुड़ी गांव में पुत्रा रतन के घर में जन्म होगी। ठीक है, पुत्र के घर में जन्म होगी, तो रतन जी के घर में जन्म होगी। तो फिर उसके बाद में जब मीरा जी का जन्म कलयुग में होने ही वाला था, उससे पहले की बात ही बता रही हूँ मैं आपको, तब वहां से kanha जी मथुरा चले गए। मथुरा जाने के बाद में आ, सखा की जो मा, माधवी की जो सास है वह चौखट पे खड़ी होकर रो रही थी। तो माधवी ने पूछा मैया क्या हो गया? तो उन्होंने कहा कि बेटी ऐसी ऐसी बात है, आज kanha जो है वो वृंदावन को छोड़ के मथुरा जा रहे हैं और इसीलिए मैं बहुत दुखी हूँ कि रोज़ डेली मैं उसका मुख देखकर ही सब कुछ करा करती थी।
और कल से वह मुझे नहीं दिखेगा। इतनी बात सुन के तो बस माधवी का तो बुरा हाल, वह तो प्राण त्यागने को तैयार थी उस टाइम पे। तो माधवी की सखी आई और सखी जब आई तो उन्होंने कहा कि चल तुझे मैं Radha Rani से मिलवाती। वो Radha Rani जी के पास में गई, तब Radha Rani ने उनको संभाला, उनको बताया कि तेरा जो जन्म है, जब kanha ने बोला है कि तुझे मिलेंगे तो वो तुझे कलयुग में ज़रूर मिलेंगे, और तेरा त्याग उन्होंने इसलिए ही किया था जिससे कि तू जिससे तूने अपना मुंह नहीं दिखाया, इसीलिए, लेकिन अब तुझे कलयुग में वह ज़रूर मिलेंगे। तब उसके बाद जब कलयुग में मीरा जी का जब जन्म हुआ, फिर कलयुग में मीरा जी का जन्म हुआ, चौदह सौ अट्ठानवे में मीरा जी का जन्म हुआ था रतन जी के घर पर, ठीक है। तब उनकी जो रुचि थी ना, उनकी शुरू से ही रुचि कृष्णा जी में थी। वह कृष्णा जी को बहुत मानती थी। जो उनके जो दादाजी थे, दादाजी उनको मंदिर लेके जाया करते थे, सब जगह लेके जाया करते थे। तो मीरा जी इतना प्रसन्न होती थी कृष्णा को देख देख के बहुत ज़्यादा। एक बार आ, मीरा जी के यहाँ पे एक संत आए, उन्होंने उनके पास में बहुत सुंदर ठाकुर जी थे, तो ठाकुर जी को देख के मीरा जी मोहित हो गई उस टाइम पे। गिरधर गोपाल जो उन्होंने उनका नाम रखा था, उनके देख के मोहित हो गई। वह छुप छुप के उनकी सेवा देखती थी, जैसे वो संत करते थे, उनको खिलाना पिलाना सुलाना, उनका श्रृंगार करना, बहुत उत्तम तरीके से वो करते थे। तो मीरा उनको देखा करती थी। तो मीरा के मन में ये आया कि ये गिरधर गोपाल मुझे मिल जाए। तो वो संत के पास में गई। जब संत के पास में वह गई तो उन्होंने संत से कहा कि आ, आप मुझे अपने ये गिरधर गोपाल जी जो है वो मुझे दे दो ठाकुर जी, मैं इनकी खूब सेवा करूंगी। तो उन्होंने सोचा कि ये बच्ची है, ये कहाँ सेवा कर पाएगी। तो उन्होंने मना कर दिया कि बेटी तुम ऐसी देख लो, आप ऐसी यहीं पे सेवा कर लो, मैं तुम्हें नहीं दूंगा। और उनको बहला फुसला के उनको वहां से भेज दिया। तब रात को जब स्वप्न में जब संत जी सो गए, तब उनके स्वप्न में श्री गिरधर गोपाल जी आए और उन्होंने कहा कि मैं तुमको यहाँ तक लेके आया हूँ, अब सुबह तुम मुझे आ, मीरा जी को सौंप देना, मैं उन्हीं के लिए यहाँ पे आया हूँ। इतनी बात सुन के तो संत जी बस उनका तो रोना शुरू हो गया कि मेरी सेवा में ऐसी कोई कमी रह गई है या क्या है। उनका तो मतलब होता है ना, हमारे ठाकुर जी भी हों तो हम किसी को नहीं दे सकते। तो उन्होंने दिल पे पत्थर रख के अपने ठाकुर जी को मीरा जी को दिया। और जब मीरा जी के पास में वह गिरधर गोपाल आए, वह तो अपने आ, कमरे से बाहर ही नहीं निकलती थी। गिरधर गोपाल को खिलाना, उनको लाड करना, उनको सुंदर श्रृंगार करना, सब कुछ वह मतलब टोटली वह सब कुछ करती थी गिरधर गोपाल जी के लिए, ठीक है। तो एक दिन आ, किसी की बारात जा रही थी, वो अपनी माँ की माँ के पास में लेटी हुई थी। तो किसी की सखा की बारात जा रही होगी, बारात जा रही थी, तो उन्होंने बोला कि मैया ये क्या हो रहा है। तो उन्होंने कहा कि बेटी ये विवाह हो रहा है और ये विवाह के लिए जा रहा है। तो मीराबाई ने कहा कि मेरा भी विवाह होगा कल को, तो मेरा पति कौन होगा। मैया ने पांच वर्ष की मीरा जी थी उस टाइम पे, तो मैया ने ऐसे ही बोल दिया, बेटी जब तेरा विवाह होगा ना तो तेरा पति गिरधर गोपाल होगा। बस पाँच साल की बिटिया को उन्होंने बोला कि तेरा पति जो है वो गिरधर गोपाल है, और उन्होंने उस दिन से ही गिरधर गोपाल जी को अपना पति मान लिया था। ठीक है, तो उसके बाद में जब मीरा जी बड़ी हुई, जब उनका रिश्ता हुआ आ, मेवाड़ में भोजराज जी के यहाँ पे भोजराज जी से रिश्ता हुआ, तब भोजराज जी जब मीरा जी से मिलने के लिए आए तो उनके भाई के साथ में वह आ, घूम रहे थे, मतलब सब जगह पे देख रहे थे। तो उन्होंने कहा आ, उन्होंने कहा कि उनके भाई ने कि आप अगर मीरा जी से मिलना चाहते हो तो आप मिल सकते हो। तो उन्होंने कहा कि ठीक है। तो वह मीरा जी के पास में गए और मीरा जी के पास में जा कर के आ, पहले तो बाहर से ही उन्होंने देखा कि मीरा जी जो थी वो अपने गिरधर गोपाल जी को बहुत अच्छे से सजा रही थी, बहुत सजाया उन्होंने और अच्छी तरीके से सजाया और उनकी सेवा पाठ कर रही थी। तो उन, उनके भाई आए, उन्होंने कहा कि वह ना आ, मैं आया हूँ। तो वो अंदर आए और उसके बाद में उन्होंने कहा कि देखो मेरे साथ में कौन आया। उस टाइम तक मीरा जी को नहीं पता थी कि ये मेरे होने वाले पति हैं। ठीक है, तो उसके बाद में जब उनको मीरा जी के सामने जब लाए तो भोजराज जी भोजराज जी से उन्होंने जो भी बात करी तो उन्होंने अपने भाई से पूछा कि ये कौन है। तो उन्होंने बोला कि बहन ये तेरे बींद बींद राजस्थान में बींद बींद नहीं कहते ना, कि तेरे वो हैं, मतलब हम अपनी भाषा में बोले तेरे पति हैं, तो इनके साथ में तेरा विवाह होने वाला है। बस इतनी बात सुन के मीरा जी का तो मतलब दिमाग जो है ना वो खराब ही हो गया। तो उसके बाद में गिरधर गोपाल जी की तरफ वह देखने लगी और उसके बाद में जब उनके भाई यहाँ से चले गए तब भोजराज जी ने उनसे कहा, मीरा जी ने भोजराज जी से कहा कि मेरा विवाह तो मेरे गिरधर गोपाल जी के साथ में हो चुका है, तो आप मेरे मेरे को ले जाकर क्या करोगे, इस तरीके से। तो भोजराज जी उनकी भावनाओं को समझे, उनका प्रेम देखकर उनको समझ गए। उन्होंने कहा कि देखो विवाह की जो तारीख है और जो विवाह है वो पक्का हो गया है, आप मुझसे विवाह कर लो, बाकी मैं मैं तुमको मतलब हाथ तक भी नहीं लगाऊंगा, आप अपने कक्ष में रहना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बल्कि मैं तुम्हें सपोर्ट करूंगा इस चीज़ में। तो मीरा जी को उन्होंने समझा और मीरा जी ने उनके वो हाँ कर दिया। ठीक है, तब मीरा जी उसके बाद में अपनी माँ के पास गई, माँ से बोली कि माँ तेरे कितने पति हैं? तो उन्होंने कहा कि एक। तो फिर तूने मेरे लिए मेरा दूसरा पति क्यों ढूंढा? तो उन्होंने कहा कि तेरी तो शादी हुई नहीं। कहा किसने कहा? तूने तो कहा था पांच वर्ष मतलब छोटे में कि तेरा जो पति है वो गिरधर गोपाल है, तो कि तेरा पति तो गिरधर गोपाल है, फिर अब तूने मेरे लिए भोजराज जी को क्यों चुना? तो उन्होंने कहा, उनकी माँ की इतनी सी बात सुन के उनका वो मतलब बहुत ज़्यादा चिंतित हो गई कि मैंने पाँच साल पाँच वर्ष की उम्र में कहा था कि तेरे पति जो है वो गिरधर गोपाल हैं और अभी तक इसको इतना याद है। तो वो बहुत ज़्यादा परेशान हो गई। वो तुरंत वो अपने पति जी के, रतन जी के पास गई, रतन जी को सारी बात बताई। फिर भी उन्होंने कुछ उन्होंने कुछ नहीं कहा। जब भोजराज जी से उनके फेरे पड़ रहे थे फेरे पड़ने से पहले रात को मीरा जी के स्वप्न में श्री गिरधर गोपाल जी आए और उनके साथ उन्होंने फेरे लिए, उनके उनकी मांग भरी है और रुक्मणी मैया ने मीरा जी को सजाया है। और जब सुबह उठकर देखा, उनकी मतलब मैया आई उनके कक्ष में, देखा तो मीरा जी की मांग भरी हुई थी और सुंदर जड़े हुए उन्होंने लहंगा मतलब वस्त्र पहन रखे थे, बहुत सुंदर सुंदर उन्होंने गहने डाल रखे थे। तब वो मीरा जी ने मीरा से पूछा उनकी माँ ने कि ये सब क्या है, तो उन्होंने कहा, उन्होंने देखा तो उन्होंने कहा कि स्वप्न में मेरे गिरधर गोपाल आए थे, उन्होंने मेरे साथ फेरे लिए और आज मैं उनकी बीवी हो मतलब पत्नी हो गई हूँ, इस तरीके से। और जब मांग भरी देखा तो वह रतन जी के पास गई, उन्होंने कहा कि देखो देखो उसकी तो मांग पहले से भरी है और अब मैं उसको कैसे बाहर लेके जाऊँ। तो उन्होंने कैसे कैसे भी करके उसको छुपाया और फिर उसके बाद में वह फेरे के लिए गए। जब फेरे पड़ रहे थे तो मतलब मीरा जी ने अपने गिरधर गोपाल जी को अंदर छुपा रखा था और फेरे भी उनके गिरधर गोपाल जी के ही साथ में हो रहे थे, क्योंकि मन में तो उनके गिरधर गोपाल जी ही थे। तब वह वहां पर आ गई, मेवाड़ में आ गई। मेवाड़ में आने के बाद में जो फिर उनके साथ में हुआ है वो तो फिर सभी को यही पता है। लेकिन जब मेवाड़ में आई तब तक उन, उनकी जो सास थी उनसे बोला कि चलो बेटी कुल देवी के चरण छुओ या मस्तक मास माथा झुकाओ, तो उन्होंने साफ मना कर दिया कि ये माथा जो है मेरा गिरधर गोपाल जी के सामने ही झुकता है और किसी के सामने नहीं। तो यह बात उनको बहुत बुरी लग गई थी उनकी सास को। उसके बाद में उन्होंने जाके राणा जी को बताया। राणा ने, राणा को भी इस चीज़ में गुस्सा आया कि इन्होंने हमारी कुल देवी का बहुत गंदा मजाक बनाया है। तो उन्होंने क्या कहा कि उन्होंने कहा कि हमारा पुश्तैनी महल है, वहाँ पे जाकर इसको बंद कर दो, क्योंकि जो भी वहाँ पर गया है कभी लौट के वापस नहीं आया है, मर गया। क्यों? क्योंकि उसके उनके पितृ रहते थे वहाँ पे, पितृदोष था। वहाँ पे मीरा जी को लेके, मीरा जी को तो कुछ फर्क ही नहीं पड़ता था, उनको तो सिर्फ ये था मैं मेरे गिरधर गोपाल, और वो उन्हीं की ही समाधि लिए रहती थी और उनको किसी दीन दुनिया से कोई मतलब था ही नहीं। तो फिर वह उसके बाद में ठाकुर जी को लेके वह उस महल में चली गई, ठीक है, ठाकुर जी को लेके उनके महल में चली गई। और जैसे ही मीरा जी ने उसमें कदम रखा, कदम रखने के बाद में और ठाकुर जी का जो चरणामृत था पूरे महल में उन्होंने डाला और उनके जितने भी पितृ थे सबको मोक्ष की प्राप्ति हुई। जब मोक्ष प्राप्ति होगी तो उन्होंने बहुत आशीर्वाद दिया कि बेटी तुम्हारे ही कारण हमारा मोक्ष हुआ है, वरना तो ये नहीं पता थी कि हम कब तक यहाँ पर भटकते। और फिर तो मीरा जी ने उस महल में इतना bhajan किया और इतना नृत्य किया और काफ़ी टाइम हो गया था उस चीज उन बातों को। तो फिर राणा ने बोला कि अब एक काम करो, तुम फटाफट जाओ, जाके देखो, अब तक तो मीरा मर चुकी होगी। वहां से कोई आया सैनिक और उसने देखा तो उन्होंने जाके बताया कि नहीं नहीं मीरा जी तो वहां पे bhajan नृत्य कर रही हैं, उनको तो कुछ नहीं हुआ। इतना ही सुन के राणा का और भी ज्यादा दिमाग खराब हो गया। तो उन्होंने विष मंगाया और विष विष मंगाया किसी से और विष ले जाकर उनको दिया। और राणा ने पहले ही बोल दिया था, यह बोल के देना कि ये जगन्नाथ जी से आया हुआ चरणामृत है ठाकुर जी का। तो उन्होंने अमृत अमृत समझ के उन्होंने तो ग्रहण किया, विष को जब ग्रहण किया तो मीरा जी का बाल भी बांका नहीं हुआ, उसके अंदर एक बूंद रह गई थी। वो कटोरा वापस लेके गया और उसने कहा कि मीरा जी को तो कुछ हुआ ही नहीं, इसका तो एक बूंद से ही आदमी मर जाए तो इसको तो कुछ हुआ नहीं। तो राणा कहता कि तूने झूठ बोल रहा है, तूने उसको विष दिया ही नहीं है, ये वैसा लोकल जो भी है कह सकते हो। तो उसने कहा कि नहीं नहीं, तो राणा ने कहा कि इसको तू पी के दिखा। जैसे ही उसने पी के दिखाया उसका तो तुरंत ही तुरंत उसने मर गया। राणा इस चीज को देखकर शौक रह गया। कुछ दिनों के बाद में जब उनके ससुर की जब मृत्यु हो गई और क्या नाम है उसका, और भोजराज जी की भी जब मृत्यु हुई, तब भोजराज जी की जब मृत्यु हुई तब लोगों ने कहा कि मीरा अपने वस्त्र जो है वो चेंज कर लो और मतलब सफ़ेद वस्त्र धारण कर लो और अपने गहने वहने उतार दो क्योंकि तुम विधवा हो चुकी हो। तो उन्होंने कहा कि मेरा मेरा पति तो कभी मर ही नहीं सकता। तो उन्होंने सोचा ये पागल हो गई अपने पति के गम में। उन्होंने कहा मेरा पति कभी मर ही नहीं सकता, तो मेरा पति आ, मैं विधवा किसके लिए हो जाऊं। तो उन्होंने कहा कि भोजराज कहते मैंने तो कभी उनको अपना पति माना ही नहीं, मेरे पति तो श्री गिरधर gopal है, जो ना कभी मर सकते, ना कोई जन्म लेते, ना वो कभी मरते। तो इतनी बात सुन के तो और लोगों का और भी ज्यादा दिमाग खराब हो गया। फिर उनके देवर ने गद्दी संभाली तो फिर उनका मीरा जी का मंदिर में जाना भी बंद कर दिया था, लेकिन मीरा जी नहीं मानती थी। उसके बाद में मीरा जी को सांप से कटवाने की कोशिश करी, मीरा जी के साथ में बहुत दुराचारी करी। फिर मीरा जी जब राणा के कुछ ज़्यादा ही आ, पाप जो थे वो बढ़ने लगे तो मीरा जी ने वहां से छोड़ के वह वृंदावन आ गई थी। जब वृंदावन में वह आई तब महर्षि जी के आश्रम में गई, तब उन्होंने उनसे कहा, उनके जो भी सखा थे उनसे कहा कि मुझे ऋषि जी से मिलना। तो उन्होंने कहा कि वह औरतों से नहीं मिलते। मीरा जी को इतनी बात सुन के बहुत हंसी आई। उन्होंने कहा कि हमें तो लगता है यहाँ पे सिर्फ एक ही मर्द है, बाकी तो सब सखियां हैं, ये एक दूसरा मर्द कौन सा आ गया। इतनी बात सुन के जो ऋषि जी है वो बाहर आए और मीरा जी को उन्होंने बहुत bhajan करवाया, बहुत अच्छे से उनको रखा। मीरा जी ने वृंदावन में बहुत bhajan करा और गिरधर gopal जी के साथ में उन्होंने बहुत इंजॉय किया, बहुत उनके दर्शन करे। और उसके बाद में मीरा जी ने फिर वृंदावन को छोड़ के द्वारका चली गई। फिर द्वारका में जब पता चला कि राणा जी को अपनी गलतियों का पश्चाताप है, तब राणा जी ने उनसे कहा कि तुम वापस आ जाओ मेवाड़ में। तब मीरा जी ने आने से मना कर दिया था, लेकिन राणा ने कहा कि तुम मेवाड़ नहीं जाओगी तो मैं अपने प्राण त्याग दूंगा।
इतनी बात सुनकर जब मीरा जी को ऐसा लगा कि शायद ये प्राण त्याग देंगे, तो मीरा जी ने क्या करा, मीरा जी गई गिरधर gopal जी से पूछने के लिए। वह अंदर गई हैं गिरधर gopal जी से पूछने के लिए, और जब उन्होंने आंखें बंद करी तो वह gopal जी के अंदर ही समा गई, द्वारिकाधीश जी के अंदर ही समा गई। उसके बाद मीरा जी कभी आई ही नहीं। तो मीरा जी जो थी वो द्वारिकाधीश जी के अंदर ही समा गई थी। उनका इतना अतीत प्रेम देखकर ऐसा लगता है कि हमारे अंदर भी इतना प्रेम कभी हो जाएगा हमारे gopal जी के लिए। आ, मैं भी अपने gopal जी से वो बहुत इतना प्रेम करती हूँ कि मैं बता नहीं सकती। जब मुझे कहीं जाने की लगती है ना कि अब मुझे कहीं जाना है, तो मैं खुद ही मना कर देती हूँ कि मुझे नहीं जाना, क्योंकि पीछे से सेवा करेगा कौन। और इनके सिवा लगता है ही नहीं कोई अपना कि हम कहें कि ये अपना ये अपना। सबसे बड़ी बात है कि अगर आपके घर के अंदर laddu gopal जी हैं, दूसरों से ईर्ष्या करना, उनके लिए नफरत रखना या उनके लिए कुछ भी सोचना, किसी भी व्यक्ति के लिए गलत सोचना, ये सबसे बड़ा अपराध है जिसको ठाकुर जी भी कभी माफ नहीं करते। ये सीधा सीधा ग्रंथों में लिखा है कि जिसने मेरे भक्त को परेशान किया है या मेरे भक्त के लिए गलत सोचा है, मैं उसको जन्मों जन्मों तक मोक्ष का अधिकारी नहीं बनाता। वो इसी चक्कर में पड़ा रहता है, मृत्यु जन्म मृत्यु जन्म, और इसके आगे उसका कुछ नहीं होता। बहुत लोग हैं ठाकुर जी की सेवा कर रहे हैं, देखा देखी करते हैं, सेवा करते हैं, पर ठाकुर जी का कोई आ, सेवा उस तरीके से नहीं है जिस तरीके से देनी चाहिए। काले हो रखे हैं, सुबह खिला दिया, शाम को खिला दिया, एक फॉर्मेलिटी सी जो हो रही है आजकल वो वही हो रही है। तो इसीलिए ये ना करें। जैसे ही अपने छोटा बच्चा होता है ना, जैसे छः महीने का, मान लो दो महीने का बच्चा होता है, ये बच्चा पैदा होता है, उसी तरीके से अपने kanha जी को रखा जाता है। उनके हर एक एक चीज़ को, उनको उस टाइम पे क्या क्या चीज़ें चाहिए, क्या नहीं चाहिए, क्या उनको प्रॉब्लम है, क्या नहीं है, उनका हर चीज़ का ध्यान दिया जाता है। जो कि आजकल लोग भाव कुछ एक मेरे से किसी ने प्रश्न किया कि हम लोग ठाकुर जी के भाव को कैसे समझें। जब तक आपके अंदर प्रेम आएगा ही नहीं, आप ठाकुर जी के भाव को समझ ही नहीं पाओगे। और हमारे घर के हम हम अपने kanha जी के घर में रहते हैं, तो हमारे को जो kanha जी बताते हैं कि मुझे आज ये खाना है, या आज मेरे लिए ये बना दो, या मेरे को इस तरीके इस कलर के कपड़े पहनने हैं, या मुझे इस तरीके का ये करना है, हमको ठाकुर जी के भाव जो हैं वो उनकी कृपा से पता चल जाता है। और अपने मुख से कहना जो है अपराध होगा, लेकिन फिर भी मैं यही चीज़ कहूँगी कि जैसे मैं अपने ठाकुर जी को रखती हूँ ना, शायद मैं अपने बच्चे को नहीं रखती, ये सत्य है। और मैं अपने बच्चे से ज़्यादा अपने ठाकुर जी को प्रेम करती हूँ। मुझे दिन दुनिया से मतलब नहीं है। और रियलिटी बताऊँ ना, मेरा बुरा करने वाले बहुत लोग हैं, बहुत लोग जो मेरे लिए बहुत बुरा सोचते हैं कि ये बहुत बुरी है, इसने मेरा ये कर दिया, इसने मेरा ये छीन लिया। मैंने किसी का कुछ नहीं किया है, ना ही मैंने किसी के साथ कोई बुरा किया है। ये सब कर्म होते हैं जो इंसानों के साथ में चलते रहते हैं और भगवान किसी के साथ बुरा नहीं करता। लोग भगवान को भी कोसते हैं तो हम तो फिर भी इंसान हैं। तो जिसको जो सोचना है वो सोचते रहिए। बस हम इतना ही कहेंगे कि अपने gopal ji की जो सेवा है वो प्यार से, सत्कार से करो। प्यार करोगे तो वो अपने भाव भी दिखाएंगे, अपने चमत्कार भी दिखाएंगे, और नहीं करोगे तो कुछ नहीं दिखेगा। सिर्फ और सिर्फ एक मूर्ति के अलावा आप उनके साथ में कुछ नहीं। हरे कृष्णा, radhe radhe.